हेलो फ्रेंज मैं अनामिका मेरे की चिन में आप सभी का श्वावत है अज में सूजी रोल्स की रेश्पी लेकर आएं ये बड़ा ही यूणिक रेश्पी है इस रेश्पी बनाना पिल्कुल आशान है और पहर में पड़े इंडियर्श बनके दयार होता है तो इस रेश्पी क गैस की तरफ चलेंगे गैस पे हमें एक बड़ा सा कडाही ले लेना है गैस को हमें आउन करना है और हम जिस बॉल से सूजी का मेजर करेंगे उस बॉल से हम इसमें दो बॉल पानी डालेंगे तो हमने ऐसा ही बॉल से माप किया है सूजी का तो इससे हम दो बॉल पानी डाले पानी में हम अच्छे से उबाल आने देंगे अब हम इसमें डालेंगे दो टेबल एश्फून तेल उबलते हुए पानी में डाल देना है और इसमें हम डालेंगे एक चमच नमक नमक को पानी में अच्छे से बोल दीजिए पानी उबल चुपा है और नमक तेल भी पड़ गया अब हम इसमें डालेंगे शूजी तो शूजी को हम थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और एक एक स्पेचुला की मदद से इसे ऐसे चलाते जाएंगे क्योंकि हमें ये सूजी की नौर्मल तेल नमक में डो तयार करना है इसमें ज़्यादा कुछ डालना नहीं है तो आप देखी नहीं कि दो मिनट में ही अपनी सूजी सारे पानी को अब्जॉब कर लेगी और एक डो का रूप पकर लेगा तो हम इसे कंट्लियू चलाएंगे चपड़ी होगी तो आप देख सकते हैं सूजी ने अपने पानी को अफ्जॉब कर लिया है और ये डो का रूप कर लिया है अब हम गैस की फेम को अफ्जॉब कर लेंगे और इसे एक दूसरे बॉलतर में क्रास्पर कर लेंगे जिससे कि ये जल्दी ठंधा हो जाएगा तो इसे क्या होगा जल्दी ठंधा हो जाएगा और हम इसी कडाही को शाथ करके इसमें अपना इस्टरफिंग तयार कर लेंगे ज्यादा बर्तन की हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है इस रेस्पी में तो हमने ये डो को खाली कर लिया रवा डो खाली करके हमने कडाही गैस पे सब्राइस और इसमें से चमद्छ टेल डालें गें से तेल को हम अच्छे से गरम होने डीके प्ड़ अधा चमद्छ राइ क शील काकंतर को ऒूद्थ चमद्छा धाल डालेंगे येइटि! अब हम इसे प्याज डाल देंगे, तो यहां पे हमने एक बड़ा साई प्याज को बारी बारी चाट लिया है, इस ट्रफिंग में प्याज आपको खाना है तो डालिये, अगर नहीं खाते हैं तो इसकी भी कर सकते हैं, लेकिन इस ट्रफिंग चटपटी बनाने के लिए इसारे प्याज के साथ ही हमदा लालेंगे दो बड़ी बड़ी मिल्यboys हमने काट लिया है और एक हिंट अग्रफिंग के टु्ग्रे को हमने बारी भ Lost लिया है अब देख सकते हैं अपना प्याज में सलका सा सौफ्ट हो चुका है अब हम यहां पे डालेंगे एक कटोरी फोजन मड़र अगर आपकी मड़र हड़ी हो ताजी हो तो उसे फूरा सब वाइल कर लीजिए और इसमें हम मड़र डाल दिए अब हम इसमें कुछ एसपाइसे अब क पच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च अपने अनुशार एड़ कीजिए और हम एक चमत धनिया पौडर डालेंगे सबको यहां पे हम कुछ सेकेंड के लिए भूजेंगे मसाली को हम कुछ मिनट के लिए मड़र के साथ भूनेंगे फ्लीन हम स्लो रखेंगे और अब य नमक डाला था तो यहां एक ट्रफी में भी हम अंदाल से ही नमक डालेंगे नमक की माद़ा ज्यादा नहीं होने चाहिए नहीं तो शुजी रोल का डेश्ट खड़ाव हो जाता है अब हम इसे धीले धीले तीन से चार मिनट तक भूनते हुए पका लेंगे हमने मसाले को दो मिनट तक भून लिया है प्याल के साथ अब यहां पे हम डालेंगे एक चमच आमचुर पॉडर आमचुर पॉडर की जगह पे आप चाट मशाला भी डाल सकते हैं उससे भी अपनी श्टफिंग को पक्षक चरपटी तयार होगी और एक चमचम गड़म मशाला भी डाल लेंगे गड़म मशाला डालने से इस में अच्छा सकत शबू आता है इससे भी हम मशाले के साथ अच्छे से पकाएंगे तो आप देख सकते हैं अपना प्याज मेज अद्रक और यह बटाना दबा के मैं भी खा देती हूं बटाना भ हमने मशाले के साथ बटाना प्याज सबको अच्छे से पका लिया है यह पकना बहुत ज़रूरी है नहीं तो फिलिंग अपनी जो है कच्छी कच्छी लगेगी फिर मजा नहीं आएगा तो आप इसका कलर देखिए इसको प्रेज करके सेख कर दीजिए सारे इंगिदियें प हम इसे मशाले के साथ 2-3 मिनट तक पकाएंगे यानि कि हमें विल्कुल ध्राइग और तयार करना है हमें विल्कुल सुखा सुखा एश्टॉफिंग तयार करना है तो हम अच्छे से आलू की पानी को शुखाएंगे सबको पता है उडले हुए आलू में हलका सा मॉस्टर हो जाता है तो यह भी प्रोसेस हमें अच्छे से करना है चलाते हुए आलू का मॉस्टर सुखाना है इससे स्वार भी आ जाएगा और बढ़िया श्टॉफिंग ही तयार हो जाएगे आप देख सकते हैं आलू में बिल्कूल मॉस्टर नहीं है यानि कि यह श्टॉफिंग एकदम खिला खिला तयार हुआ है हमें ऐसे ही श्टॉफिंग तयार करना है और फाइनली हम इसमें डालेंगे फ्रेश कटा हुआ धनिया पता धनिया पता से कोई भी सब्जी हो यह श् तूपरा में था ओम ऐसी नसी हो गया है तो हमें इस टॉफ करने में अचानी रहता है अब हम धनिया पता अच्छे से मिक्स कर दिये हैं और इस श्टॉफिंग को हम ठंधा होने देंगे तब तक हमने जो सूजी का डो तैयार किया था ओ नॉर्मल हंधा हो चुका है जादा नहीं हुआ है चलिए हम देख लेते हैं उसे अब देख सकते हैं अपनी रवा जो हमने पानी में बॉयल करके रोजे सा बनाया था वह हलका ठंधा हो चुका है यानि कि हमारा हाथ सह लेगा इतना ही ठंधा हुआ है अब हम हाथ में थोड़ा सा ते लेंगे और हाथ को ऐसे ग अब देख सकते हैं हमने हाथ को ग्रीज करके रवा की डो को ऐसे मुठी बना बना के ऐसे मसल दिया है तो यह बिल्कुत सौफ्ट डो तयार हो गया है हमें ऐसे ही चिकना डो तयार कर लेना है अब चलिए हम इसका रोल बनाना शुरू करते हैं अब हम क्या करेंगे हाथ को थ और यह डिएफ कर लेंगे और अब तो यह कुँ बिलकुत सीप किया नहीं कि हम नहीं कि असल पर आपको चार रोल बना के दिखा दे र हैं पिल्कुतिश और दोरल सिट करके यहां पर एक प्लास्टिक सीट रखेंगे हमने यहां पर एक प्लास्टिक का सीट रख लिया है हमारे पास यह तेल का पैकेट खाली हुआ था तो हमने उसे काट लिया आप कोई भी प्लास्टिक का सीट ले जीए अब हम यह लोई को ऐसे सीट पर रखेंगे और हलका सा प बेल लेंगे, आपको जितना बड़ा रोल बनाना है, उतना बड़ा लोई लीजिए और डो को फैला दीजिए, तो आप देख सकते हैं, हमने इसे चौकोने में फैलाया है, अब हमने जो डो तैयार किया था, उसका भी हमें मुठी से ऐसे रोल बनाएंगे, जितना बड़ा हमारा ये सीट है, उतना बड़ा रोल बना लेंगे, इस टफिंग हम अच्छे से फिल करेंगे, तभी जाके ये खाने में टेस्टी लगेगा, हमने किनारा थोड़ा सा छोर दिया है, हम हाथ को फिर से धो लेंगे, अब हम एक किनारे से ऐसे सीट को उठाएंग और धीरे धीरे इसे रोल कर लेंगे, लाश्ट में हम इसे ऐसे घुमाते हुए, प्रेस करते हुए ज्वाइंट कर लेंगे, किनारे से इसका मूँ हम ऐसे सील कर लेंगे, और फिर हम सीट पे थोड़ा सा इसे चला देंगे, क्योंकि जो किनारे में अपना बज़ा था, वहा जितना डोल बनाना है हम एक साथ में बना लेंगे फिर हम दुश्रा भी आपको दिखा दे रहे हैं लोई को हमने प्लाच्टी पे ऐसे पहला लिया एक बेलन की मदद से हम इसे एक चौकोर्षी तैयार कर लेंगे तो आप देख सकते हैं कितनी आसानी से बेला जा रहा है अब फिर हम एश्टाफिं लेंगे और इसको ऐसे रोल तयार कर लेंगे जितनी बड़ी अपनी पूरी तयार हुई है सुच्छी कि उतनी बड़ी रोल तयार करेंगे और ऐसे बीचों बीच रख देंगे एक किनारे से हम धीर इसे उठाएंगे और इसको ऐसे रोल कर लेंगे दोनों मुख को हमें ऐसे सील कर देना है हमने साइब से ऐसे चिपका दिया और ये पाट चिपका दिया फिर हम इसी प्लाश्टिक पर ऐसे थोड़ा सा रोल कर लेंगे जो किनारे अपनी श्टफ ही नहीं पहुंची होगी, वहां तक अच्छे से पहुंच आएगी तो यह अपना दुश्रा शुजी रोल तयार हुआ ऐसे ही हम सभी रोल तयार करेंगे आप देख सकते हैं, हमने चार रोल तयार कर लिया है गैस पे हम कडाही में तेल गरम कर लिये हैं चलिए गैस के तरब चलते हैं आप देख सकते हैं, कडाही में तेल गरम हो चुका है तेल अपनी अच्छी खासी गरम होनी चाहिए उसी में हम अपने एक एक रोज विन तक प्राई करेंगे आप देख सकते हैं कि बढ़िया ये प्राई हो रहा है। एक बढ़िया में दो रोल डाल गए हैं। एक साइट से ना डेट से दो मिनद तक प्राई करेंगे। फिर आपको फ्रीक कर देखाएंगे। देर मीनट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं कि इतना बढ़िया अपना कड़ारे दार रोल तैयार हो रहा है। ये खाने में बहुत कि प्रेश्की रखता है। दूसरे साइट से भी हमें इसे हल्का ब्राउन होने तक सेख लेना है। हमने उलट प्लट के अपने सुझी रोल को सेख लिया है। आप इसका कलर देख सकते हैं। इतना बढ़िया कलर आया है। एक कड़ारे दार हो चुका है। अब हम इसे जढ़ने की मदल से टेला करते हुए। एक प्लेट में दाल लेंगे। और सेम प्रोश्क से हम दुश्र करणा रोल ठ्राय करेंगे तेगरम ही है हम ही रेज ही अपने रोल तो इसमें पार देख लिया। इससरी क्लार नांग से को तैयार होता है। तो अब इस मदल के ऊश्कित पूर ॉल् 뭇ला से तो आपने देख लिया सूजी रोल्स बनाना कितना आशान है और खाने में तो यह बहुत टेश्टी लगता है यह मैदे से नहीं बनाए इसके लिए हेल्दी भी है बच्चे बड़ी सभी पसंद करते हैं तो इस रेश्पी को आप जरूँ ट्राइ कीजिए और मेरी चैनल को ल झाल झाल झाल